हेलो एवरीवन, हाय दोस्तों, नमस्कार। स्वागत करता हूं आपका Developing Success YouTube channel पर। दोस्तों मेरा नाम है पार्थ, आपका दोस्त और होस्ट। स्वागत करता हूं आपका अगेन। दोस्तों आज की जो क्लास है हमारी वो बहुत स्पेशल है grammar rules की। यदि आपको ध्यान है तो हम लोगों ने 3 से 4 क्लास में अराउंड 22 रूल्स कंप्लीट कर ली हैं और ये क्लास होने वाली है दोस्तों 101 grammar rules की। कितने? 101 grammar rules की। तो यहां पे हम 101 grammar के रूल्स कंप्लीट करेंगे और ये वो grammar के रूल्स हैं कि आपके एग्जाम में जो इंग्लिश आती है ये इंग्लिश उस grammar रूल से बाहर नहीं जाएगी। जी हां, मेरा कहने का मतलब बहुत सिंपल है, मैं आपको जो भी grammar rules करा रहा हूं आप यदि उनको कंप्लीट कर लेते हैं तो आपकी इंग्लिश कॉम्पिटिटिव एग्जाम को लेके कंप्लीट हो जाएगी, राइट। फिर हम लोग को केवल और केवल प्रैक्टिस को ही अपनाना पड़ेगा, हमें प्रैक्टिस मोर एंड मोर करनी पड़ेगी। तो दोस्तों ये 101 grammar rules बहुत इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। हर एक रूल को बहुत ध्यान से पढ़िए, बहुत ध्यान से समझिए और यदि कहीं कोई क्वेश्चन है तो मस्ती के साथ मुझसे पूछिए। और मैं आशा करता हूं कि मेरे सभी दोस्तों को बहुत अच्छे से ये बात समझ में आ रही होगी और हर एक रूल बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा। लेकिन फिर भी यदि कहीं कोई क्वेश्चन है तो please write down on the comment box below over there. मुझे प्लीज कमेंट करके बताएं कि आपको कितना समझ में आ रहा है या फिर कोई भी चीज जो आप मुझसे और चाहते हैं तो मस्ती के साथ बिल्कुल बताएं कि हाँ ठीक है सर, ये चीज समझ में आई या ये चीज नहीं समझ में आई, राइट। तो चलो बिना देरी के स्टार्ट करेंगे दोस्तों 101 grammar rule की इस सीरीज को और आज करेंगे नंबर 23 रूल। यदि आप में से किसी ने पिछली क्लास को नहीं देखा है तो भाई प्लीज जरूर देख लेना उस क्लास को, क्योंकि वो सारी क्लासें एक से एक करके जुड़ी हुई हैं कड़ी से, ठीक है। तो यहां मेरी कोशिश यह है कि आपको ये जो क्लास दी जा रही है नेक्स्ट क्लास, इसका कोई भी रिलेशन पिछली क्लास से नहीं है, लेकिन हां पिछली क्लासेस आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर वो चाहे grammar की है, वोकैबुलरी की है, फ्रेजेस की है, अरेंजमेंट की है, each and everything is getting और being provided to you all every day, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आइए स्टार्ट करेंगे नंबर नेक्स्ट grammar rule को मस्ती के साथ। अपने साथ एक कॉपी एक पेन लेके जरूर बैठे जिससे कि आप चीजों को नोट डाउन कर सकें, राइट। तो चलो स्टार्ट करते हैं रूल नंबर 23। जैसा कि मैंने आपसे कहा कि हम लोग 22 रूल कर चुके हैं, तो 23 रूल आप सभी की स्क्रीन पर क्या कह रहा है नंबर 23। आपसे कहा इसने, the noun which is made to do the work of an adjective in a compound word should not be pluralized, though it may be preceded by a plural num-, numeral. मतलब क्या है, राइटर ने क्या कहा इससे, बहुत ही सिंपल लैंग्वेज में कहा the noun which is made to do the work. दोस्तों समझेंगे, ऐसा नाउन जो काम करता है किसका, एक एडजेक्टिव का। अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई नाउन कब से एडजेक्टिव का काम करने लग गए? जी हां, एग्जैक्टली दोस्तों, नाउन भी एक सिचुएशन में एडजेक्टिव का काम करते हैं। कब? जब वो किसी और नाउन को क्वालिफाई कर रहे हो। When one noun is qualifying another noun, so the first noun is working like an adjective. मैं आपको एग्जांपल बताऊंगा कैसे।
अभी आप केवल रूल समझेंगे। रूल नंबर 23 में कहा राइटर ने, the noun which is made to do the work of an adjective in a compound word. एक कंपाउंड वर्ड में एक नाउन जब एक एडजेक्टिव का काम करता है तो शुड नॉट बी प्लूरलाइज्ड, तो वो नाउन कभी भी प्लूरल नहीं होना चाहिए, वो नाउन हमेशा सिंगुलर होगा। Though it may be preceded by a plural numeral, फिर चाहे उसके आगे कोई प्लूरल नंबर ही क्यों ना लगा हो, उससे मैटर नहीं करता। क्या कहना चाह रहे हैं राइटर? राइटर ने कहा, इसको ऐसे समझिए, मैं आपसे यहां पे कहूं वन बॉय, तो आप सभी की एक बात समझ में आती है कि बॉय है, वन है, तो वन सिंगुलर है, इसीलिए मैंने बॉय लगाया। क्या मैं वन बॉयज लिख सकता हूं? ये बिल्कुल वाहियात बात होगी यदि मैं आपसे ये कहूं one boys, does it make any sense? No. तो बॉयज नहीं होगा, वन बॉय होगा, क्लियर है। लेकिन इसी जगह यदि मैं आपसे कहूं two boy, now is it right? No, this one is wrong because the number is plural, number is plural. यही नंबर कहलाता है इंग्लिश में न्यूमरल, राइट? इसी न्यूमरल को आपने प्लूरल यूज किया, टू जो है वो प्लूरल है, थ्री फोर फाइव ये सब प्लूरल है, वन सिंगुलर है। जब ये प्लूरल है तो ये भी प्लूरल होना चाहिए था। अब टू बॉय नहीं होगा, टू बॉयज होगा। सिंपल है, वन बॉय लेकिन टू बॉयज। तो राइटर यही कहना चाह रहा है। अब यहां पे टू क्या गया, बॉयज लगा रहे हैं क्योंकि टू प्लूरल है। यदि मैं यहां पे गर्ल कर दूं तो टू गर्ल, जी नहीं, तो भी आपका टू गर्ल्स होगा, ठीक है। टू प्लेयर नहीं, टू प्लेयर्स, क्योंकि टू थ्री फोर बाकी जितने भी नंबर हैं सब प्लूरल होंगे और सब अपने पीछे एस लेंगे, मतलब हमें उनको प्लूरल बनाना है। वन सिंगुलर होता है तो हम इसके आगे एस नहीं लगाएंगे, बॉय के आगे वन बॉय हो जाएगा, सिंपल है। लेकिन राइटर ने कहा कि वो कौन सी सिचुएशन है जब टू होने के बावजूद भी आप इसको बॉयज नहीं करेंगे, जब कोई वर्ड कंपाउंड होगा, क्योंकि वहां वो नाउन का काम जो होता है नाउन वो एडजेक्टिव का काम करता है। सर क्या कहना चाह रहे हो? जैसे पहले कंपाउंड वर्ड को समझिए, कंपाउंड वर्ड होते क्या हैं दोस्तों? कंपाउंड वर्ड वो होते हैं जो दो से मिलकर बने होते हैं, दो से मिलकर बने। जैसे कि मैं आपसे कहूं चीफ मिनिस्टर, ये मैंने मिनिस्टर्स बेकार में लिख दिया यहां पे, चीफ मिनिस्टर ये कंपाउंड नाउन है, यहां पे चीफ भी नाउन है, मिनिस्टर भी नाउन है, ठीक है। ऐसे मैं आपसे कहूं मेड सर्वेंट, ये कंपाउंड वर्ड है, कंपाउंड नाउन है, यहां सर्वेंट भी नाउन है, मेड भी नाउन है। इसी तरह मैं आपसे कहूं नवाब ऑफ बंगाल, यहां पे नवाब भी नाउन है और बंगाल भी नाउन है। ये सब कहलाते हैं दोस्तों कंपाउंड नाउन, जो कि दो नाउन के मिक्सचर से मिलकर बन रहे हैं लेकिन मीनिंग एक ही निकाल रहे हैं। ठीक है, इन्हें कह, क्या कहेंगे हम लोग? कंपाउंड नाउन। क्लियर हो गया? अब, अब इस रूल में मैं आपको क्या समझाना चाह रहा हूं? इस रूल में मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं कि राइटर ने कहा the noun which is made to do the work of an adjective in a compound word. अब मान लीजिए मैं आपसे यह कहूं टू रुपीज नोट, यहां पे देखने वाली बात यह है कि नोट भी नाउन है और दोस्तों रुपीज भी नाउन है और टू जो है वो प्लूरल है। सो पहली बात तो ये हो गई कि ये प्लूरल है तो टू प्लूरल है तो उसने नाउन को प्लूरल बना दिया रुपीज, हाँ जी कोई दिक्कत नहीं है। नोट यहां पे नाउन है तो ये दोनों नाउन है, तो ये तो हो गया कंपाउंड नाउन। रुपी नोट क्या है? कंपाउंड नाउन। अब इसमें समझना आपको यह है कि जब रुपीज नोट में रुप-, ये दोनों वर्ड कंपाउंड नाउन है तो इसका मतलब यह है कि पहले वाला वर्ड जो है वो दूसरे वाले वर्ड को क्वालिफाई कर रहा है, तो ये नाउन तो है, ये साथ ही साथ काम एडजेक्टिव का भी कर रहा है। जी हाँ एग्जैक्टली, यहां पे रुपीज जो है वो एक एडजेक्टिव का भी काम कर रहा है क्योंकि ये रुपीज नोट को क्वालिफाई कर रहा है, और जब नोट को क्वालिफाई कर रहा है तो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, और जब एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो एडजेक्टिव कभी भी प्लूरल नहीं होते, एडजेक्टिव हमेशा सिंगुलर होते हैं, इसीलिए इसमें से एस हट जाएगा। यदि मैं इसी को केवल ये लिखूं टू रुपी, तो दोस्तों ये कहना गलत है, तो मैं कहूंगा टू रुपीज, क्योंकि यहां रुपीज जो है वो नाउन है, ये एडजेक्टिव नहीं है, क्योंकि सिंपल नाउन है। जैसे आप नाउन है, बॉय गर्ल ये नाउन होते हैं, तो मैंने कहा टू रुपी, तो टू रुपी नहीं, अब दो प्लूरल है तो यहां रुपीज हो जाएगा। लेकिन जब इसी रुपीज के संग नोट जुड़ गया तो ये दो नाउन हो गए, तो पहले वाला नाउन दूसरे वाले नाउन को क्वालिफाई कर रहा है, ये एडजेक्टिव का काम करेगा, और एडजेक्टिव प्लूरल नहीं होते, इसीलिए हम इसमें से एस हटा देंगे, ये बन गया टू रुपी नोट। सिंपल। अब आप इसको नोट्स कर सकते हैं, यहां एस लगा सकते हैं क्योंकि ये वाला नाउन एडजेक्टिव का काम नहीं कर रहा, ये नाउन अपने आप में नाउन है, ये एडजेक्टिव का काम नहीं करेगा क्योंकि एडजेक्टिव जो है जब वो क्वालिफाई करते हैं तो नाउन से पहले आते हैं। जैसे कि हैंडसम बॉय, बॉय हैंडसम होता है क्या? नहीं ना, हैंडसम बॉय होता है, तो हैंडसम कहां आएगा? बॉय से पहले। ब्यूटीफुल गर्ल, ब्यूटीफुल कहां आएगा? गर्ल से पहले। रुपी नोट, रुपी कहां आ रहा है? नोट से पहले, तो यहां पे रुपी क्या हो गया? एडजेक्टिव। जैसे हैंडसम बॉय में हैंडसम एडजेक्टिव, ब्यूटीफुल गर्ल में ब्यूटीफुल एडजेक्टिव।
सिंपल। सो दोस्तों यहाँ रुपीस में से एस इसीलिए हट गया, तो टू रुपी नोट हो गया। अब आप इसको नोट्स, चाहे यदि मैं आपसे कहूँ टू टू रुपी नोट्स, दो दो रुपए के नोट, तो हाँ अब आप इसे नोट्स कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रूल आपसे यही कह रहा है। अब देखेंगे एग्जाम्पल के तौर पे, अभी मैं आपको और भी चीज समझाऊँगा इसी में, इत्मीनान से केवल एक ही रूल समझिए आज आप, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन इसको इतना समझना है कि आप समझने लायक कुछ और रह ही ना जाए। एग्जाम्पल में देखिए, राइटर ने लिखा incorrect, he has lost a ten rupees note. जो भी, भी हमने समझा था उसी का एग्जाम्पल आ गया, टेन रुपीज नोट। तो टेन जो है प्लूरल है, ठीक है, रुपीज आना चाहिए जी हाँ, लेकिन आगे नोट भी दे रखा है, तो यहाँ नोट भी नाउन है, रुपीज भी नाउन है, तो ये वाला रुपी क्या काम करेगा, एडजेक्टिव का, और चूँकि एडजेक्टिव का काम करेगा तो ये हो गया he has lost a ten rupee note. Rupee is the right answer, ना कि रुपीज। तो यहाँ पे क्या हो गया, he has lost a ten rupee note, that should be the right answer. इसी तरह आप इसको देखेंगे दोस्तों, इनकरेक्ट दे रखा है, he has finished two miles walk, he has finished two miles walk. तो यहाँ पे माइल भी नाउन है, वॉक भी नाउन है, ये दो नाउन है, लेकिन ये वाला नाउन जो है माइल, ये एडजेक्टिव का काम भी कर रहा है। क्यों? क्योंकि वॉक को क्वालिफाई कर रहा है, तो यहाँ माइल्स नहीं आएगा। अब सेंटेंस हो गया he has finished two mile walk. Am I clear? इसका एक शॉर्टकट भी है, पूछो क्या इसका दोस्तों शॉर्टकट ये भी है, यदि आप चाहें कि इसको ऐसे भी याद कर सकते हैं, वो वर्ड जो कि हाइफन से रिलेट होते हैं, ये हाइफन है, ये वाला जो वर्ड है ये हाइफन कहलाता है। यदि कोई वर्ड हाइफन से रिलेट होता है तो आप समझ जाइए कि पहले वाला वर्ड जो होगा वो एडजेक्टिव का काम करेगा, वो एस कभी नहीं लेगा। आप इसको शॉर्टकट में ऐसे भी याद कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों ये रटंत विद्या होगी कि आप रट रहे हैं, इसका लॉजिक समझिए कि वो क्यों एस नहीं लेगा, क्योंकि वो एडजेक्टिव का काम कर रहा है, इसीलिए वो एस नहीं लेगा। Am I clear to everyone? किसी को कोई डाउट? सिंपल है, शुड वी प्रोसीड? चलिए दोस्तों ये था एक रूल, रूल नंबर 24, मेरे साथ पढ़ेंगे आप इसको, रूल को बड़े ध्यान से। When two or more singular nouns are joined by and, the pronoun for them is always in the plural. दोस्तों ये रूल हम पहले भी कर चुके हैं, तो इसको ध्यान रखिए। जब दो या दो से अधिक noun, when two or more singular nouns are joined by and, जब दो या दो से अधिक सिंगुलर नाउन एंड से जुड़े होते हैं तो उनके साथ जो प्रोनाउन होता है वो हमेशा प्लूरल होता है। हमने किया था वर्ब प्लूरल होती है, अब हम प्रोनाउन प्लूरल कर रहे हैं। भाई सीधी सी बात है, जब दो या दो से अधिक नाउन एंड से जुड़े होंगे तो आने वाला प्रोनाउन हमेशा प्लूरल होगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझेंगे इनकरेक्ट एग्जाम्पल क्या है। Mohan and Sohan have lost his books. तो मोहन एक, सोहन दूसरा, दो लोग हो गए। वर्ब प्लूरल है हैव, हाँ इतना समझ में आ रहा है। जब वर्ब प्लूरल है तो हिज का यूज क्यों कर रखा है भाई? हिज तो सिंगुलर होता है, किसी एक को दिखाएगा। So why are we using his? In place of his we have to use their. Why? Because we are talking about the plural noun. So Mohan and Sohan, they both are becoming plural one. So therefore verb and pronoun both must be plural. So Mohan and Sohan, correct क्या हो गया? Mohan and Sohan have lost their books and that should be the right answer. ठीक है, यहां पे क्या आ गया? Their. So there should be the right answer. Simple है। अब मान लीजिए यहां पे मोहन एंड सोहन के प्लेस पे मैं मान लीजिए यदि दे देता सुनीता एंड रागिनी, तो यहां पे सुनीता और रागिनी दो लड़कियां हैं, दोनों प्लूरल ही होंगी, तो ऐसा नहीं है कि आप यहां पे सुनीता और रागिनी के लिए हर का यूज कर देंगे। हर गलत है, क्यों? क्योंकि हर एक लड़की को दिखाएगा, तो यहां हर के प्लेस पे भी आप देयर का यूज करेंगे। सिंपल है, सबको क्लियर हो गया? Can we proceed? चलिए कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें यदि कोई चीज ना समझ में आए तो। रूल नंबर 25 क्या कह रहा है आपसे? When two or more singular nouns joined by and are preceded by each or every, the pronoun must be singular. जी हाँ, एग्जैक्टली दोस्तों, ये रूल आप पहले भी कर चुके हैं, लेकिन ये रूल पहले आप वर्ब के लिए कर चुके हैं, अब आप प्रोनाउन के लिए कर रहे हैं। ईच और एवरी के साथ हम सिंगुलर वर्ब का यूज करते हैं। जब सिंगुलर वर्ब का यूज करते हैं तो वही राइटर ने कहा कि pronoun must be singular, pronoun भी सिंगुलर होना चाहिए। भले ही वो वर्ड एंड से प्रोसीड हो रहा है, आपने उसमें एंड लगा रखा है, तो इसका मतलब ये नहीं कि वो प्लूरल है, वो प्लूरल है लेकिन उसके आगे आपने एक वर्ड और यूज किया, ईच और every. So whenever you are using the word और whenever you use the word each और every, so everything becomes singular. ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे देखेंगे, चार एग्जाम्पल दे रखे हैं, एक एक को समझेंगे। Each man and each boy, हर एक आदमी और हर एक लड़का, तो ईच मैन ईच बॉय, यहां पे एक मिसिंग है, या तो यहां पे कॉमा होना चाहिए या यहां पे एंड होना चाहिए, ये ग्रामेटिकल एरर हो जाएगा वरना। Each man and each boy in the party has got his share. हम फिर भी यहां पे हिज का ही यूज करेंगे, यहां देयर नहीं होगा। और क्यों नहीं होगा, क्या रीजन है? सिंपल सा रीजन है भाई, each man and each boy की बात हुई है। अब जब ईच मैन और ईच बॉय है तो भले ही एंड लगा हुआ है लेकिन ईच आ गया ना, तो ईच के आते ही हम यहां पे प्रोनाउन सिंगुलर लगे, लगाएंगे हिज। ऐसे ही second, each of Ram and Mohan, Ram और मोहन दोनों में प्रत्येक, राम भी और मोहन भी, हैज डन हिज वर्क। यहां वर्ब भी सिंगुलर थी, यहां भी वर्ब सिंगुलर और प्रोनाउन भी सिंगुलर।
ऐसे ही number third, each of the girls. अच्छा, ईच ऑफ के बाद आने वाला नाउन हमेशा प्लूरल होता है, ये ध्यान रखेंगे। जैसे गर्ल का यूज किया, गर्ल कौन सा नाउन है, प्रॉपर या कॉमन? कॉमन नाउन है, तो प्रॉपर तो प्लूरल नहीं होते हैं, कॉमन नाउन प्लूरल होते हैं। तो गर्ल का गर्ल्स, क्योंकि हर एक लड़कियों में से हर एक लड़की लोगे ना, तो each of the girls will sing a song for her choice, their choice नहीं हर, क्योंकि हमने ईच का यूज किया। Same, every day and every night brings its own duty. Brings क्या है, सिंगुलर है, जी हाँ, ब्रिंग प्लूरल वर्ब होती है, ब्रिंग्स एस लगा दिया ना, तो ये सिंगुलर वर्ब बन गई। Brings its own duty, its क्या है, इट्स सिंगुलर है, देयर प्लूरल होता है, तो इट्स सिंगुलर हो गया। Every day and every night brings its own duty, and that's simple है। कोई डाउट किसी को? पक्का? तो चलिए दोस्तों, ये बात आपको क्लियर हो गई होगी सभी को। हमने सिंगुलर प्रोनाउन यूज करे और सिंगुलर वर्ब यूज करी, क्यों? क्योंकि सब में ईच का यूज हुआ है, फिर चाहे ईच यूज हो जाए चाहे एवरी यूज हो जाए, verb and pronoun they both must be used singular, right? ठीक है, चलो मूव करते हैं नेक्स्ट पे। Rule number 26, what does it say? Rule number 26 कहता है आपसे, the case of pronoun following the conjunction as or than is determined by mentally supplying the verb. दोस्तों ये जो रूल है ना, ये कोई एरर नहीं बताता, लेकिन ये एक दुविधा को सॉल्व करता है। वो दुविधा क्या है वो हमें गहराई से देखनी पड़ेगी, पहले इसको समझ लीजिए। The case of pronoun following the conjunction, जब हम प्रोनाउन की बात करते हैं, जब वो फॉलो करता है कंजंक्शन एज और देन को, तो वहाँ दोस्तों एक वर्ब जो है वो लिखी नहीं जाती, उसको हम मेंटली सप्लाइंग कर देते हैं, मतलब उसको हम दिमाग में लिख लेते हैं, बाकी उसको वास्तविकता में लिखने की जरूरत नहीं पड़ती। लिख भी देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन नहीं लिखते तो भी चलेगा। क्या कहना चाह रहा हूँ मैं, समझेंगे एग्जाम्पल से दोस्तों। हम्म, तो एग्जाम्पल क्या कह रहा है, अब इसको समझेंगे यहाँ से। He is as willing as I am. पहले तो राइटर ने कहा, क्या कहा था, राइटर ने कहा था कि एज वाला और देन वाला आ, ये रूल था। तो यहाँ पे देखिए एक वर्ड यूज हुआ है एज, तो राइटर ने कहा he is as willing as, वो उतना ही इच्छुक है। विल का मतलब क्या होता है, इच्छा होना। He is as willing as I, वो उतना ही इच्छुक है जितना कि मैं। काफी लोग यहाँ पे कर देते हैं me, he is as willing as me, तो पहला तो मी का यूज नहीं होगा क्योंकि सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से होगा। ही सब्जेक्ट है तो यहाँ पे भी सब्जेक्ट होना चाहिए, इसीलिए आई आया, नॉट मी। तो एक तो आपकी दुविधा ये कंप्लीट होनी चाहिए कि यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं आएगा क्योंकि सब्जेक्ट का कंपैरिजन सब्जेक्ट से, ठीक है।
आपका कंपैरिजन यदि आप एट्थ क्लास में पढ़ते हैं तो एट्थ क्लास के बच्चे से होगा, ना कि टेंथ से और नर्सरी से होगा। आप यदि एयरफोर्स की तैयारी कर रहे हैं तो आपका कंपैरिजन एयरफोर्स वाले बंदे से होगा, ना कि यूपीएससी कैंडिडेट से या बैंक कैंडिडेट से होगा। तो कंपैरिजन हमेशा सेम चीजों में होता है। तो ऐसे ही यहाँ पे ही सब्जेक्ट है तो आई भी सब्जेक्ट है, नॉट मी नहीं आएगा। दूसरा, जब सब्जेक्ट आया तो फिर वर्ब भी आनी चाहिए। तो हाँ, आप यदि वर्ब भी लगाए ना, he is as willing as I am, वो उतना ही इच्छुक है जितना कि मैं, तो आप एम भी लगा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यदि आप नहीं लगा रहे हैं तो इसका मतलब यह है कि आपने मेंटली लगा दी है लेकिन यहां लिखा नहीं है। वही रूल था कि एज एज वाले वर्ड में जो ऑब्जेक्ट होता है उसके साथ आने वाली जो वर्ब है वो लगाएं या ना लगाएं उससे कोई मैटर नहीं करता, ये रूल था। ऐसे सेकंड देखिए, you are more intelligent than he. अब यहां पे भी यू क्या है, सब्जेक्ट है, इसलिए कंपैरिजन यहां पे ही से होगा ना कि हिम से। काफी लोग इस बात में बहस करते हैं सर हिम आना चाहिए। हिम जब आता जब यहां पे ऑब्जेक्ट होता, ऑब्जेक्ट का कंपैरिजन ऑब्जेक्ट से। क्यों भाई? क्योंकि ही का ऑब्जेक्ट हिम होता है, ठीक है। तो हिम क्या है, हिम ऑब्जेक्ट है। तो जब ये ऑब्जेक्ट है तो इसका कंपैरिजन भी ऑब्जेक्ट से होना चाहिए, लेकिन यू तो सब्जेक्ट है, इसीलिए you are more intelligent than he सही है। अब हिम तो हट गया, लेकिन ही सब्जेक्ट है तो कंपैरिजन तो ही से हो गया, लेकिन ही के संग तो वर्ब आनी चाहिए। तो हाँ, हम इज लगाएं तो भी ठीक, ना लगाएं तो भी ठीक। ऐसे number third, I love you as much as I love him. अब ये समझना है आपको, यहां पे आई लव यू में यू ऑब्जेक्ट है, आई सब्जेक्ट है। कौन प्यार करता है? मैं। किससे प्यार करता है? तुमसे। तो I love you as much as, as as का यूज है। अब यहां पे दो चीजें हैं, यहां पे दो चीज क्या है समझना यह है, ये थोड़ा आपके लिए अलग है। I love you as much as him, मैं तुमसे उतना ही प्यार करता हूं जितना कि उससे। तो यदि मैं बात करूंगा कि मैं तुमसे प्यार करता हूं, यू ऑब्जेक्ट है, तो यहां भी हिम आएगा, यहां भी ऑब्जेक्ट आएगा। सेंटेंस का मीनिंग क्या निकलेगा? आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करता हूं, as much as I love him, जितना कि मैं उससे करता हूं। तो जब मैंने कहा एज मच एज हिम, तो इसका मतलब यही है कि ये आई लव जो है ना, ये दो बार यूज हो रहा है। अब यहां पे हम आई लव का यूज ना भी करें तो भी चलेगा, क्योंकि वो एक बार में ही यूज दिखा के दिखाता है कि मैं दो बार यूज हूं। ठीक है, हम लिखते क्या है, I love you as much as him, लेकिन एक्चुअल में क्या लिखना चाहिए था, I love you as much as I love him. तो आई लव ना भी लिखें तो भी चलेगा। तो यहां पे देखो हिम सही है, यहां पे ही नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि इस यू में और इस हिम में कंपैरिजन हो रहा है। यदि इस हिम का कंपैरिजन इस आई से होता तो यहां पे ही आता। ये ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट से कंपैरिजन हो रहा है। मैं आशा कर रहा हूं कि सबको थोड़ा सा समझ में आ ही रहा होगा। स्टिल कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। नंबर फोर में I love you more than she. अब देखो इन दोनों सेंटेंस में डिफरेंस क्या है।
यहां पे देखो, यहां पे मैं जो है ना वो दो लोगों से प्यार करता है, यू से और हिम से, लेकिन यहां पे इस यू को प्यार करने वाले दो लोग हैं। यहां पे मैं दो लोगों को प्यार कर रहा हूं, लेकिन यहां पे यू को प्यार करने वाले दो लोग हैं, एक तो मैं हूं आई और एक वो भी है she. I love you more than she loves you. तो यहां पे कंपैरिजन आई और शी का हो रहा है, यू का नहीं हो रहा। अब आपको बस सेंटेंस को यही फिगर आउट करना है। आई लव यू, मैं तुमसे प्यार करता हूं, more than she loves you. अब यहां पे मैं लव्स यू ना भी लिखूं ना तो भी चलेगा। तो आपको मीनिंग समझना है कि यहां पे यू और शी में कंपैरिजन नहीं हो रहा, यहां पे कंपैरिजन हो रहा है आई और शी में, कि मैं जितना तुमसे प्यार करता हूं और वो जितना तुमसे प्यार करती है उससे कहीं अधिक मैं करता हूं। I love you more than she. Clear हुआ? सो दोस्तों, खासकर इन दो सेंटेंस में कभी-कभी गड़बड़ हो जाती है लोगों को, और इन दोनों के ही मीनिंग में बच्चे जो हैं, स्टूडेंट जो है वो घबरा जाते हैं, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, सिंपल है, अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस आप मीन लगा सकते हैं, इसमें एरर कोई नहीं आता आपके एग्जाम में, बस समझने के लिए है ये। क्लियर? चलो, यदि ये क्लियर हो गया तो रूल नंबर 27 आज का लास्ट रूल, ठीक है दोस्तों। 27 क्या कह रहा है आपसे? When in a sentence one is used as the subject, all the pronouns in the sentence must be changed into one or ones. ये बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको समझने के लिए एक चीज समझनी पड़ेगी आपको, वो ये समझना पड़ेगा, जैसे कि आप ही के साथ एक पॉजेसिव केस यूज करते हैं हिज, इसी तरह आप शी के साथ हर का यूज करते हैं, आई के साथ माई यूज करते हैं, वी के साथ आर यूज करते हैं, दे के साथ देयर यूज करते हैं। तो ये सब पॉजेसिव केस है। इसी तरह दोस्तों, क्या आपको पता है कि वन भी एक प्रोनाउन है और इसका भी एक पॉजेसिव केस होता है जिसको हम कहते हैं वंस। अक्सर लोग वन के संग हिज लगा देते हैं, हर लगा देते हैं, देयर लगा देते हैं। जी नहीं, जब आप ही के संग हर नहीं यूज कर सकते, आप हिज ही यूज करेंगे। शी के संग आप हिज यूज नहीं कर सकते, हर की ही यूज जो है वो इंपॉर्टेंट है, हर का यूज। इसी तरह वन के साथ भी वंस का यूज होगा। वही राइटर ने कहा व्हेन, जब सेंटेंस में वन का यूज किया जाता है सब्जेक्ट के तौर पे, तो सभी प्रोनाउन सेंटेंस में चेंज होते हैं, या तो वन में जो कि वन का ऑब्जेक्ट होता है, और या वंस में जो कि वन का पॉजेसिव केस होता है। एग्जाम्पल, सिंपल सा एग्जाम्पल है, one should do his duty. Just before 2 minutes और before a minute I told you कि लोग वन के संग हिज का यूज कर लेते हैं। भाई हिज का यूज तो जब होता ना जब आप यहां पे ही का यूज कर रहे होते, यहां पे ही का तो यूज नहीं है, वन का यूज है, तो इसलिए जब वन का यूज है तो यहां हिज का यूज नहीं होना चाहिए। तो करेक्ट क्या हो गया, one should do one's duty and that's it. ठीक है, जैसे, आ, सेम एग्जांपल यदि मैं आपसे कहूं एक एग्जांपल के तौर पे, One should pay attention on his work. One should, एक व्यक्ति को अटेंशन देना चाहिए, ध्यान देना चाहिए अपने काम पे। One should pay attention on his work. तो क्या ये हिज सही है? सेंसलेस। तो इसी वन को हम हिज ना लगा के वंस लगाएँगे। अब सेंटेंस आपका सही हो गया। One should pay attention on one's work and that must be the right answer. ठीक है, सो दोस्तों ये थे आज के रूल। मैं आशा करता हूं कि आप सबको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। फिनिश करते हैं आज की इस क्लास को मस्ती के साथ यहीं पे। यदि कहीं कोई दिक्कत है, कोई चीज ना समझ में आई हो तो मुझे जरूर बताइएगा। That's it for today. और कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें if you love the class, like the class. जरूरी नहीं कि कमेंट बॉक्स में आप कुछ यही लिखें जो आपको ना समझ में आया हो या समझ में आया हो। आप ये भी बता सकते हैं मुझे कि सर आ, आप क्या चाहते हैं मैम क्लास में और भी, और कितनी अच्छी आपको क्लास लगे। अप्रिशिएट आप करेंगे तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा यदि आपको अच्छा लगा। ठीक है, सो थैंक यू। फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में दोस्तों, किसी और चीज को लेके, नई चीज को लेके जो आपके लिए बहुत बेनिफिशियल होगी। So thank you, take care of yourself, don't forget to miss me, stay happy, stay healthy and stay hungry. Video को लाइक जरूर करें और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। शेयर जितना हो सके ताबड़तोड़ करें। थैंक यू दोस्तों, नमस्कार।